अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं सब बहुत खैर से होंगे। आज हम करने जा रहे हैं जी एप्लीकेशन टू ballistic missile. तो एप्लीकेशन ऑफ ballistic missile पढ़ने से पहले आपको पता होना चाहिए कि बैलिस्टिक मिसाइल्स क्या होते हैं और उनकी फ़्लाइट जो है वो क्या कहलाती है, ठीक है। तो इसको देख लेते हैं। बैलिस्टिक मिसाइल का मतलब क्या होता है? एक ऐसा मिसाइल जिसको ना पावर किया जाए, ठीक है, ना उसको एनर्जी दी जाए, ना उसको गाइड किया जाए, ठीक है, during the motion of its और ड्यूरिंग इट्स मोशन, ठीक है। तो एक ऐसा मिसाइल जिसको ना तो गाइड किया जा रहा है, ना ही उसको पावर दी जा रही है, किसी चीज़ से उसको कंट्रोल नहीं किया जा रहा, इज़ कॉल्ड ballistic missile, ठीक है। यानी कि कोई भी चीज़, जैसे फ़र्ज़ कर लें आप हैंड ग्रेनेड जो होता है उसको आप फेंकते हैं अपने हाथ से, तो वो एक दफ़ा आपके हाथ से निकल गया, उसके बाद उसने खुद ब खुद मोशन करनी है, खुद ब खुद वो जाके गिरता है, ना उसको गाइड किया जा रहा है कि आपने इधर उधर जाना है, ना ही उसकी मोशन को कंट्रोल किया जाता है। तो इस तरह का जो भी मिसाइल होते हैं उनको ballistic missile कहते हैं, और जो भी पाथ वो फॉलो करते हैं उसको कहते हैं बैलिस्टिक ट्रेजेक्ट्री, ठीक है। और बैलिस्टिक फ़्लाइट एक ऐसी फ़्लाइट जिसको ना पावर अप किया जाए ना ही उसको गाइड किया जाए, तो इस तरह की फ़्लाइट जो है वो बैलिस्टिक फ़्लाइट कहलाती है। ये यहाँ पे बताया भी हुआ आपको। एक ballistic flight is that in which a projectile is given an initial push, सिर्फ उसको जो है एक दफ़ा धक्का दे दिया जाता है, एक पुश दे दिया जाता है, और उसके बाद वो खुद ब खुद मूव करता है due to inertia and under the action of gravity. तो इस तरह की जो चीज़ है वो बैलिस्टिक फ़्लाइट कहलाती है। और इन अदर वर्ड्स को हम कहते हैं unpowered and unguided missile is called ballistic missile, और जो पाथ फॉलो कर रहा है उसको बैलिस्टिक ट्रेजेक्ट्री, ठीक है। तो ये एज अ शॉर्ट क्वेश्चन आता होता है कि बैलिस्टिक फ़्लाइट क्या होता है, बैलिस्टिक मिसाइल क्या होता है एंड बैलिस्टिक ट्रेजेक्ट्री क्या होती है। तो जब भी ये पूछे जाएंगे तो आप इसमें ये चीज़ लिख दीजिएगा, ठीक। तो यहाँ पे आपने इसको थोड़ा सा रीड आउट कर लेना है, जो चीज़ करने वाली है बस वो डेफिनेशन है। उसके बाद आपको यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है do you know में, यहाँ पे आपको बताया हुआ है कि हमने कल पढ़ा इन कि जो मैक्सिमम रेंज होती है वो at an angle of 45 degree पे होती है, ठीक है। तो अगर 45 से अगर हम सेम एंगल बढ़ाएं और सेम एंगल कम करें, ठीक है, यानी कि 10 डिग्री हम इंक्रीज़ में जा रहे हैं या 10 डिग्री डिक्रीज़ में जा रहे हैं या 15 डिग्री इंक्रीज़ में जा रहे हैं और 15 डिग्री डिक्रीज़ में जा रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे आपको बताया हुआ 30 डिग्री कर रहे हैं और फोर्टी, सिक्सटी डिग्री कर रहे हैं, तो 30 डिग्री जो है 45 से 15 डिग्री कम है, जबकि 60 डिग्री जो है 45 से 15 डिग्री ज़्यादा है। तो अगर एंगल 45 से हम सेम एंगल आगे करें या पीछे करें तो उन दोनों एंगल्स पे रेंज आपकी बराबर हो जाएगी, जस्ट फ़र्क क्या पड़ेगा, हाइट पे फ़र्क पड़ेगा। अगर एंगल कम है तो हाइट कम होगी, ठीक है, जबकि एंगल अगर ज़्यादा है तो हाइट ज़्यादा होगी।
देखिए साथ में आपको इन्फॉर्मेशन के तौर पे दिया हुआ है फॉर इन्फॉर्मेशन में कि एक आइडियल पाथ जो है उस केस में किसी भी एंगल पे, किसी भी वेलोसिटी पे बॉडी की हाइट भी ज़्यादा होती है और उसकी रेंज भी ज़्यादा होती है। लेकिन एक्चुअल पाथ में क्योंकि एयर फ्रिक्शन प्रेजेंट होती है, ठीक है, तो जो भी हमारी कैलकुलेटेड हाई हाइट होगी उससे भी बॉडी जो है वो कम हाइट कवर करेगी और उसकी रेंज है वो भी कम हो जाएगी ड्यू टू एयर फ्रिक्शन, ठीक है। तो साथ ही आपके पास एग्जाम्पल नंबर 3.7 और 3.8 हैं, ये भी आपने सॉल्व कर लेने हैं, बहुत आसान है, जस्ट आपने फार्मूलाज पुट करने हैं। यहाँ पे आपने टाइम ऑफ फ्लाइट निकाला है, हाइट निकाली है और रेंज निकाल दी है। अगर आप लोगों को फार्मूलाज अच्छे से याद हैं तो आप ये चीज़ें निकाल सकते हैं। सेम इसी तरह से यहाँ से देखिए आपने हाइट निकालनी है, नेक्स्ट में रेंज निकालनी है और यहाँ से आपने क्या करना है जी, फिर से हाइट और रेंज निकालनी है डिफरेंट एंगल के लिए। पहले एंगल, एंगल जो है आपको 90 दिया हुआ है, सॉरी 30 दिया हुआ है, फिर एंगल आपको जो है वो 60 दिया हुआ है, 45 एंड 60, इन दोनों एंगल्स पे आपने हाइट निकालनी है और रेंज निकाल लेनी है। तो होप्स आप लोगों को क्लियर हो गया होगा, आपका चैप्टर हो गया ख़त्म। दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़।